ये ऐसा समय है जब आपके पास समय ही समय है लेकिन जब कोई चीज जरुवत से जादा होती है तब उसका ठीक से इस्तिमाल नहीं हो पाता है पढ़ाई कैसा है, इक्जाम का तयारी कैसा है, मगर ये मन पढ़ाई में नहीं लगता है दिन भर मुबाईल और कम्प्यूटर में बैट कर बेकार के लाइक और कमेंड लिखते रहते हैं और अपना अमुल्य समय बेकार के काम में बिताते रहते हैं आप लोग रोज सोचते हैं कि कल से पढ़ाई सुरू करूंगा लेकिन कल तो कभी आता ही नहीं आप समय का कदर नहीं कर रहे हैं जब आप लोग पढ़ाई करने लगते हैं केवल घड़ी की तरफ देखते रहते हैं कि समय जल्दी से खतम होगा एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम थोमस अलवा एडिशन है वो अपने लैप में कभी भी घड़ी नहीं रखते थे वो केबल अपने काम में केंदरित रहते थे उनकी इसी महनत ने उनको एक साइंटिस्ट में परिवर्टम किया आज कल लोकडाउन चल रहा है स्कूल कॉलेज सब बंध है आप लोग घर में बैठ कर अपना सारा समय सोशल मेडिया पे खर्च कर रहे हैं समय का कदर नहीं करते हैं एक ना एक दिन लोकडाउन खतम होगी और वो तिन एसास होगा कि मेरे पास बहुत समय था मैंने कुछ नहीं किया अपने आपको भेतर बनाने के लिए वो दिन आपको बहुत अफसोस होगा इसलिए समय का अच्छ से उप्योग करें धन्यवाद